Hey guys, what's up, welcome to Tekken Tools VR, आज की इस वीडियो में हम लोग बोट एर डॉस 441 की अन्बॉक्सिंग करने वाले हैं, तो इस वीडियो को स्थार्ट करते हैं बिना किसी देरी के, अगर आपको ये अन्बॉक्सिंग वीडियो को लाइक करना, शेर करना और इस चैनल को सब्सक्राइब करते आज एसी बड़िया बड़िया वीडियो देखने के लिए, तो विडाट विश्टिंग अन्वो टाइम, लेट गेट स्टार्टिए जालिए गाइस, आप हम लोग अन्बॉक्सिंग रगते हैं, हमारे सामने हमारे बोट एर डॉस 441 का बोक्स रगवाव जिसे कि हम लोग ख ठालर मैं और में एक केबल के उसके Mis 저희 हम म हैं खंते हैं हमारी वार्टका उसके आद में खुच ए एक बसे में यह और यह एक यूस्भी उप्स linguya के माई और उसके लगया ऐं वह हमारे बोट एरोडोस 441 जिसके अपर आगे बात करेंगे ही सबसे पहले अगर विसमें लुक्स की बात करें तो इसके लुक्स बहुत ऑसम लग रहे हैं देखने में जैसे कि आप लोग देख सकते हैं इसका कलर कितना प्यार है ब्लैक और ग्रीन अब अगर हम लोग इसके सबसे पहले हमें सामने की तरफ बोट की ब्रेंडिंग देखने मिलती है जो कि ग्रीन पीछे की तरफ हमें माइक्र युएस्बी पोर्ट देखने का मिलता है जिससे कि बॉक्स चार्ज होएगा अगर बॉक्स को हम खोल के देखे तो ये एक क्लिकली साउंड करता है क्यूंक तो हमें ही दोनों इयरबट्स में बोट का लोगो देखने को मिलता है और पीछे की तरफ इनमें सरकल में करके एक लाइट लगा रखी है जो की ब्लू और रेड़ लखी जलती है आग की तरफ आपको चार्जिंग पॉइंट देखने को मिलते हैं जहां पर मैंचिन कर रहा है राइट और लेफ्ट है और उपर आपको ये रवड का देखने को लता है जिसी कि आपके कान में ये फिट हो सकता है अराम से और आपको यहां पर ये इन इयर में मिलता है देखने को और इसका कलर है ब्लैक और ग्रीन दोनों के लुक्स आउसम है पीछे की तरफ आपको बहुत ही आउसम लगता है और इस पर प्रेस करके रहेगा तो मतलब ये ओफ हो जाएंगे डबल टाइप करेंगा तो प्रीवियों सॉंग और नेक्स सॉंग पजा सकते है ट्रिपल टैप में अवाज कम तेज होती है इसमें अब हम लोग कनेक्टिविटी को देखते कि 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 इसनी फास्ट मतलब पेर हो जाता है यह हमने निकाला ब्लुटूथ ओन किया रखा और कनेक्ट कनेक्ट मतलब बहुत जल्दी हो जाता है और इंडिकेट कर रहा है कि 100 परसेंट अभी बैक्टरी में है अगर यह वडियो अच्छी लगे अगर यह वडियो को लाइक करना शेर करना और चल को सब्सक्क्राइब करते हैं ऐसे ही बड़े बड़े हैं टैक के झाल